जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं इंडिया वेस्ट इंडीज़ सीरीज के बारे में। तो इस सीरीज का सेकेंड ODI मैच होने वाला है जो कि दोस्तों कल दोपहर डेढ़ बजे खेला जाएगा। तो मैं इसी मैच की पांच टीम की कॉम्बिनेशन प्लस मैं आपको match detail, pitch report, player analysis, साथ में दोस्तों टीम कंपेरिजन और दोस्तों आपको की प्लेयर भी इस मैच में बताऊंगा। तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे दोस्तों अगर आप फैंटेसी ऐपों में जीतना चाहते हैं तो। दोस्तों आप इस वीडियो की मदद से हेड टू हेड, एसएल और जीएल तीनों ही फॉर्मेट में जीत सकते हैं। तो जीतना चाहते हैं तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे, वीडियो का कोई भी भाग नहीं छोड़ेंगे, हर एक पार्ट को देखेंगे और उसके बाद अच्छे से टीम लगाएंगे, आप इजीली विन कर जाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों वन बाय वन में सारी बातें करते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन भी दबा लीजिएगा ताकि सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे सबसे पहले आप ही तक पहुंचे। और वीडियो को दोस्तों जाते जाते लाइक जरूर कर दिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलते हैं यहाँ पे पहले पिच की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको पता ही है कि ये मैच नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा, जिसको मोटेरा स्टेडियम भी कहते हैं, जो अहमदाबाद में स्थित है। यहाँ पे पिछला मुकाबला यहीं पे हुआ था और जो एवरेज स्कोर निकल कर आ रही है इस ग्राउंड की वो 225 रनों की है। इससे ज़्यादा भी स्कोर बन सकता है अगर इंडिया के इंडिया के बैटिंग पहले होती है। तो मुझे लगता है 260 और 70 के आसपास स्कोर जाएगा अगर इंडिया की बैटिंग पहले करने आती है, क्योंकि दोस्तों इंडिया यहाँ पे खेलते रहती है मैच और ये जो मैच है वो इंडिया में ही हो रहा है, तो थोड़ा सा प्रेफरेंस तो इंडिया को रहेगा ही रहेगा। और दोस्तों बात कर ले तो इस ग्राउंड पे स्पिनर को 45% का सपोर्ट है, जो कि आपने पिछला मैच में देखा होगा कि स्पिनर ने कितने कमाल किए थे। और दोस्तों आपको यहाँ पे पेसर्स को 55% का सपोर्ट है, थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट है, लेकिन आप स्पिनर्स पे ज़्यादा डिपेंड रखेंगे तो आपको फ़ायदा हो सकता है। इंडिया के स्पिनर्स ज़्यादा रखेंगे और दोस्तों आपके यहाँ पे पेसर्स, यहाँ पे आपके दोस्तों जो कि वेस्ट इंडीज़ है उसके तरफ से आप पेसर्स पे ज़्यादा रख सकते हैं। तो ये सारा काम आप कर सकते हैं इस मैच में। और जो पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पे हुआ था जो दोस्तों इंडिया ने इजीली ही विन कर लिया था, जो कि वेस्ट इंडीज़ ने दोस्तों पहले बैटिंग करते हुए एक सौ छिहत्तर रनों का स्कोर बनाया था 10 विकेट के नुकसान पे, और उसको चेज़ करने उतरी इंडिया की टीम मात्र 28 ओवरों में इस चेज इस रन को चेज़ कर ली और बहुत ही ईजी तरीके से चेज़ कर ली दोस्तों इस टीम इस मैच को। तो ध्यान में रखेंगे इस मैच में आपका स्कोर थोड़ा बन सकता है ज़्यादा अगर अगर इंडिया की बैटिंग पहले होती है। तो आपको इस मैच में बॉलर्स बैट्समैन सारे अच्छे कॉम्बिनेशन खिलाने होंगे, तभी आप इस मैच में जीत सकते हैं। जो मैं कॉम्बिनेशन दिखाऊंगा आपको वहां से समझ में आ जाएगा, तो बेफिक्र रहेंगे। टीम कंपेरिजन कर ले दोस्तों, इंडिया के रिसेंट की बात करें, रिसेंट के पांच मुकाबले में तो इनका तो परफॉर्मेंस खराब ही खराब है। खाली पिछला मैच ये सिर्फ जीते हैं, उससे पहले ये चार मुकाबले हारे हैं। वही बात करें वेस्ट इंडीज़ की तो दोस्तों वेस्ट इंडीज़ रिसेंट के पाँच मुकाबले में मात्र ये भी एक ही मुकाबला जीता है और बाकी सारे के सारे मुकाबले हारा है। लेकिन दोस्तों इस मुकाबले में जो इस सीरीज में एक ही मुकाबला हुआ है जो कि इंडिया जीती है, और इस मैच में भी जीतने वाली इंडिया ही है, क्योंकि दोस्तों फेवर इंडिया को ही कर सकते हैं आप, क्योंकि इंडिया का ग्राउंड है और इंडिया को सारी समझ है और इस मैच को भी इंडिया ही जीतेगी, ये मेरी प्रेडिक्शन है। अब चलते हैं दोस्तों आपको इस मैच में चेंजेस क्या होने वाले हैं वो बात कर लेते हैं। तो दोस्तों चेंजेस एक ही होगा। ईशान किशन की जगह आपको दोस्तों यहाँ पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे केएल राहुल, तो केएल राहुल को इस मैच में आप देख सकते हैं। और एक आध चेंजेस हो सकती है जो कि दोस्तों यहाँ पे दीपक हुडा के जगह पे आपको खेलते हुए देख सकते हैं, जो दोस्तों एक और एक्स्ट्रा बॉलर जो खेलते हुए दिख सकते हैं, जो कि दोस्तों कुलदीप यादव हैं, क्योंकि स्पिनर्स को ज़्यादा सपोर्ट यहाँ पे मिल रहा है, इसलिए यहाँ पे कुलदीप यादव को खेलते हुए देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे मोहम्मद सिराज की जगह आप यहाँ पे दीपक चहर को खेलते हुए देख सकते हैं। तो ध्यान में रखेंगे इतने सारे आप चेंजेस देख सकते हैं, या फिर दोस्तों आपको यहाँ पे मैं अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा अगर फाइनल अपडेट आई, ये भी फाइनल अपडेट आई नहीं है, लेकिन केएल राहुल खेलेंगे इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो अब चलते हैं दोस्तों आपको टीम्स दिखाते हैं जिससे आप विनिंग कर सकते हैं फैंटेसी ऐपों में। तो पहले यहाँ पे मैं हेड टू हेड मतलब जो की प्लेयर इस मैच में रहने वाले हैं उसकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों की प्लेयर आपके जेसन होल्डर रहेंगे, रोहित शर्मा रहेंगे, केएल राहुल रहेंगे, एस ब्रूक रहेंगे, चहल रहेंगे दोस्तों, जोसेफ रहेंगे। और यहाँ पे दोस्तों मैंने एक्स्ट्रा एक कोई विराट कोहली को लिया, ये भी इस मैच में की प्लेयर होने के यहाँ पक्के दावेदारी रखते हैं। एल एफ एल एन को मैंने वाइस कप्तान बनाया, ये भी आपके लिए दोस्तों आपके लिए हो सकते हैं की प्लेयर। शार्दुल ठाकुर और जोसेफ आपको यहाँ पे की प्लेयर हो सकते हैं। वॉशिंगटन सुंदर को भी ट्राई कर सकते हैं, वो भी आपके की प्लेयर के दायरे में आते हैं। तो ये मैंने दस प्लेयरों का नाम लिया, इनमें से छः प्लेयरों को आपको रेगुलर हर एक मैच में रखना है और हर एक टीम में रखना है, आपको फ़ायदा होगा। उसके बाद दोस्तों पाँच प्लेयरों पर आप रिस्क ले सकते हैं ताकि आपको और भी फ़ायदा हो सके दोस्तों। तो पहली टीम की तरफ चलिए, ये मेरी पहली टीम है जिसको मैंने हेड टू हेड के लिए डिजाइन किया। इस टीम में देख पा रहे होंगे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे रोहित शर्मा, विराट कोहली और केएल राहुल तीनों ओपनर बल्ले बल्लेबाजों को रखा है इंडिया की तरफ से, और साई होप, बी किंग, यहाँ पे केलन पोलार्ड और जेसन होल्डर को मैंने चार बैट्समैन के ऑप्शन से रखा है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोस्तों तीन बॉलिंग का ऑप्शन इधर से और तीन बॉलिंग के ऑप्शन इधर से है। तो ये भी टीम बहुत ही अच्छी है दोस्तों, ये टीम को आपको हेड टू हेड में लगानी है और साथ ही साथ दोस्तों इस टीम को आप जीएल में भी ट्राई कर सकते हैं और मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन प्रेफरेबल ये टीम दोस्तों हेड टू हेड के लिए बनाई गई है। जहां पे देख पा रहे रोहित शर्मा को मैंने वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे मैंने जेसन होल्डर को बनाया है। आप उल्टा भी कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। होल्डर जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करेंगे, इसलिए मैंने इनको कप्तान फेवर किया है। तो ये टीम बहुत ही परफेक्ट है, इस टीम को आप जरूर लगाएंगे। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ। तो दोस्तों ये मेरी दूसरी टीम है जहां पर मैंने केएल राहुल को कप्तान और इस टीम में देख पा रहे होंगे मैंने ऋषभ पंत को जगह दिया। आप साई होप को हटाकर एक और बॉलर, एक और बैट्समैन डाल सकते हैं या फिर एक और यहाँ पे बॉलर डाल सकते हैं जो कि वॉशिंगटन सुंदर हो सकते हैं, लेकिन मैंने वॉशिंगटन सुंदर को इस मैच में नहीं रखा है। आप चाहें तो रख सकते हैं अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। थोड़ी सी रिस्की टीम जरूर है, कप्तान और वाइस कप्तान भी थोड़ा सा रिस्की है। आप अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। ये टीम आपको मिनी जीएल जिता सकती है, तो मिनी जीएल के लिए बहुत ही डेडिकेटेड टीम है और साथ ही साथ दोस्तों इस टीम को आप ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं।
अब चलते हैं दोस्तों आपको रिस्की पिक्स दिखाते हैं जो आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है। तो दोस्तों ये मेरी पहली रिस्की टीम है जिसको मैंने ग्रैंड लीग के लिए डिजाइन किया। यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इंडिया को फेवर करते हुए मैंने टीम बनाई है। पाँच बैटिंग के ऑप्शन इंडिया की तरफ से दिख रहे हैं और तीन बॉलिंग के ऑप्शन दिख रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे कप्तान मैंने चहल को बनाया है और वाइस कप्तान यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने जोसेफ को बनाया है। अगर दोस्तों यहाँ पे अगर कुलदीप यादव खेलते हैं तो आप उनको यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा की जगह पे कुलदीप यादव को रखने का यहाँ पे कोशिश करिएगा दोस्तों। तो ये टीम आपको कहाँ लगानी है, ग्रैंड लीग में लगानी है, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। अब चलते हैं आपको चौथी टीम से मिलवाते हैं। तो ये भी रिस्क की टीम है। यहाँ पे बैट्समैन को मैंने ज़्यादा फोकस किया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं चार बैटिंग का ऑप्शन इधर से और चार बैटिंग के ऑप्शन इधर से मिलते हैं आपको। कप्तान मैंने विराट कोहली और वाइस कप्तान मैंने एफ एलन को बनाया है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से भी जा सकते हैं, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। अब चलते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे आखिरी टीम से मिलवाते हैं। तो ये मेरी आखिरी टीम है जहाँ पे मैंने शार्दुल ठाकुर को कप्तान बनाया है और इंडिया के सारे ही बॉलर मैंने रखे हैं। एक बॉलर को यहाँ पे कमी है, अगर यहाँ पे कोई बॉलर्स में चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, उसके लिए बेफिक्र रहेंगे। इस टीम को भी आपको लगाना है तो आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा ग्रैंड लीग में। तो ग्रैंड लीग में इस टीम को लगा लेनी है, कप्तान और वाइस कप्तान सेम रखेंगे। अगर कुछ चेंजेस करना चाहेंगे तो डैरेन ब्रावो को भी ट्राई कर सकते हैं आप, या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। ब्रेंडन किंग भी ऑप्शन में है, उनको भी ट्राई कर सकते हैं, या फिर दोस्तों सेम टीम से भी जा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो पांचों टीमों को आपको लगा लेना, इनकेस इनमें से कोई चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा। तो टेलीग्राम पे जरूर जुड़ेंगे दोस्तों, इंस्टाग्राम ग्रुप से जुड़ेंगे, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो चलते हैं दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक share SUBSCRIBE जरूर करेंगे और मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।